डियर लर्नर्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर सरिता सोनी हमारे आज के सेशन में सीनियर सेकेंडरी के पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट के विषय में बात करेंगे। हमारे पॉलिटिकल साइंस में अभी तक के जो सेशंस हुए हैं वो हमारे फर्स्ट मॉड्यूल से थे, इंडिविजुअल एंड द स्टेट, मतलब व्यक्ति एवं राज्य। हमारा जो आज का सेशन है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि आज हम इस अपने जो फर्स्ट मॉड्यूल में हमने चार लेसन्स कवर किए थे उनको एक बार रिवाइज़ करेंगे, मतलब उनको एक बार देखेंगे कि हमने इन लेसन्स में क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं। दूसरा, इसके साथ ही हम सेल्फ इवेल्युएशन पर भी बात करेंगे, मतलब हम पढ़ने के बाद ये कैसे देख सकते हैं कि जो हमने अध्ययन किया है या जो हमने पढ़ाई करी है उसका रिज़ल्ट क्या है या हमें वो कितना समझ में आया है। तो आज का जो हमारा सेशन है वो हमारे first module individual and the state के revision और self इवेल्युएशन के विषय में है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। अभी जैसा मैंने आपसे बात करी कि जो हमारा आज का सेशन है वो हमारे फर्स्ट मॉड्यूल से रिलेटेड है और इसमें हम जो हमने अभी तक हमारे चार लेसन्स किए हैं उसके जो मेजर पॉइंट्स हैं उसके विषय में एक बार दोबारा से जानेंगे। तो हमारे जो चार लेसन्स थे पहले उनके विषय में जानते हैं। हमारा फर्स्ट लेसन था राजनीति विज्ञान का अर्थ और कार्य क्षेत्र। हमारा दूसरा लेसन था राष्ट्र और राज्य। तीसरे लेसन में हमारे हमने समाज, राष्ट्र, राज्य और सरकार के बीच जो अंतर है उसके विषय में बात की थी। और जो हमारा फोर्थ लेसन था वो था प्रमुख राजनैतिक सिद्धांत, मतलब मेजर पॉलिटिकल थ्योरीज के बारे में हमने उसमें पढ़ा था। तो हम शुरुआत करेंगे हमारे फर्स्ट लेसन के साथ, जो क्या है, meaning and scope of political science, मतलब राजनीति विज्ञान का अर्थ और कार्य क्षेत्र। हम देखेंगे कि हमारा जो फर्स्ट लेसन है इसमें हमने क्या-क्या पढ़ा था, लेकिन इन शॉर्ट बिकॉज क्योंकि ये एक revision सेशन है।
सबसे पहले हमारे इस लेसन की जो हमने शुरुआत करी थी, उसमें हमने देखा था राजनीति विज्ञान का अर्थ क्या है। उसमें हमने देखा कि जो राजनीतिक विज्ञान है वो माध्यम है जिसके द्वारा सभी लोग एक साथ एक समूह में रहते हैं और उन सभी के बीच सहमति होती है और वो साथ मिलकर निर्णय लेते हैं अपनी प्रगति के कार्यों को लेकर। तो हमने जो जाना कि राजनीति विज्ञान का अर्थ क्या है, उसके बाद हमने जाना था कि जो राजनीति शब्द है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। उसके अंतर्गत हमने पढ़ा था कि जो राजनीति शब्द है वो ग्रीक भाषा के ग्रीक भाषा के पोलिस शब्द से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है नगर राज्य। तीसरी बात जो हमने जानी वो ये थी कि जो राजनीतिक विज्ञान है वो एक अनुशासन है, मतलब ये एक डिसिप्लिन है जो विभिन्न दृष्टिकोणों की सहायता से राजनीतिक विषयों का अध्ययन करता है। तो इस तरह से हमने राजनीतिक विज्ञान का अर्थ जाना, राजनीतिक विज्ञान पॉलिस शब्द से उत्पन्न हुआ है ये जाना, और उस जिसका अर्थ होता है नगर राज्य, इसके विषय में चर्चा करी। साथ ही राजनीतिक विज्ञान एक अनुशासन है, एक डिसिप्लिन है जो विभिन्न दृष्टिकोणों का इस्तेमाल करके अपने अंदर आने वाले विषयों का अध्ययन करता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। राजनीति विज्ञान और राजनीति ये कई बार एक दूसरे के लिए शब्द प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन इन दोनों ही शब्दों के बीच में एक अंतर है, कुछ अंतर है, सॉरी। तो हमने अपने फर्स्ट लेसन में ये भी जाना था कि जो राजनीतिक विज्ञान है और जो राजनीति शब्द है, इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, जिसके अंतर्गत हमने पढ़ा कि जो राजनीति शब्द है इसमें शासन का अध्ययन होता है, इसमें शासन के सभी पहलू शामिल हैं। फिर हमने देखा कि जो राजनीति विज्ञान है उसमें राजनीति का विज्ञान होता है, मतलब उसमें जो राजनीति के अंतर्गत शासन के सभी पहलू शामिल होते हैं, हम उन्हीं स, उन सभी पहलुओं का सिलसिलेवार या क्रमबद्ध अध्ययन करते हैं। उसके बाद हमने देखा कि जो राजनीति शब्द है इसका जो संबंध है वो किसी देश की स्थिति से होता है।
जबकि जो राजनीति विज्ञान है, वो उस देश के शासन का अध्ययन करता है। इन दोनों में जो और एक मेजर फ़र्क है, वो ये है कि जो राजनीति शब्द का तात्पर्य है, वो व्यवहारिक राजनीति से है, प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स के बारे में बात करता है, जबकि जो राजनीति विज्ञान है वो वास्तविकता की व्याख्या करता है, मतलब एक्चुअल में राजनीति में जो चीज़ें हो रही होती हैं उनका अध्ययन या उनकी बातें हम राजनीति विज्ञान के अंतर्गत करते हैं। तो ये कुछ वो पॉइंट्स हैं जो राजनीति विज्ञान और राजनीति के बीच के अंतर को दर्शाते हैं। अंतर जानने के बाद हमने ये देखा था कि जो राजनीति विज्ञान है इसका विकास कैसे हुआ, ये कैसे आगे बढ़ा समय के साथ। इसके अंतर्गत हम सभी ने पढ़ा था कि जो राजनीति विज्ञान का विकास है वो एक क्रमबद्ध तरीके से हुआ है। राजनीति विज्ञान का जो अध्ययन है ये ईसा पूर्व यूनान के लोगों ने शुरू किया था। इस विषय के अंतर्गत वो राज्य की गतिविधियों में जो वहाँ के नागरिकों की भूमिका होती थी उसका अध्ययन करते थे। प्राचीन यूनानी विचारकों ने राजनीति को पॉलिटिक्स कहा था। इसके साथ ही जैसे जैसे समय बीता, समय के परिवर्तन के साथ, काल के परिवर्तन के साथ राज्य के आकार में परिवर्तन और जटिलता बढ़ने लगी, जिसके साथ राजनीति विज्ञान ने भी व्यवहारिक रूप धारण किया। राजनीति विज्ञान के विकास के क्रम को जानने के बाद हमने राजनीति विज्ञान के विषय में कही गई कुछ परिभाषाओं के बारे में जाना था, जिसमें सबसे पहली परिभाषा हमने जानी थी अरस्तु की। अरस्तु ने कहा है कि जो हर आदमी है वो एक सामाजिक और राजनीतिक प्राणी है, मतलब जो मनुष्य है, जो ह्यूमन है, वो एक समाज में रहता है और राजनीतिक गतिविधियों में उसकी, उसका योगदान होता है। तो इस तरह से अरस्तु के हिसाब से हर आदमी एक सामाजिक और राजनीतिक प्राणी होता है। आरजी गिटिल ने कहा कि जो राजनीति है वो राज्य के भूत, मतलब जो हो चुका है, वर्तमान मतलब प्रेजेंटली जो गतिविधियाँ चल रही हैं, और भविष्य मतलब जो पहले हो चुका है और जो अभी चल रहा है, इसके परिणाम स्वरूप आगे क्या होगा उसका अध्ययन करता है। तो इस प्रकार आरजे गिटिल ने कहा कि राजनीति के अंतर्गत हम राज्य के जो भूत जो बीत चुका है, वर्तमान जो उसका चल रहा है और आने वाले समय का अध्ययन करते हैं।
आने वाला हमारा राज्य कैसा होगा, उसकी राजनीति कैसी होगी। तीसरी परिभाषा हमने जानी लास्की जी से। लास्की ने कहा है कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन संगठित राज्य से संबंधित पुरुष तथा स्त्री के जीवन से जुड़ा है। मतलब लास्की के हिसाब से जो राजनीति विज्ञान है, इसमें हम एक राज्य में रह रहे सभी पुरुष तथा स्त्री के जीवन से जुड़े पहलुओं का अध्ययन करते हैं। तो इस तरह से हमने तीन परिभाषाएँ जानी जो राजनीति विज्ञान के विषय में अरस्तु, गिटिल और लास्की ने कही हैं। इसके बाद हमने ये देखा कि जो राजनीति विज्ञान है इसका अध्ययन क्षेत्र क्या है, मतलब इस विषय के अंतर्गत हम किन बातों का अध्ययन करते हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है राज्य की भूमिका। राजनीति में प्रमुखता से हम राज्य का अध्ययन करते हैं, उसका व्यवहार कैसा होगा, उसका आकार कैसा होगा, राज्य के तत्व कौन-कौन से हैं, इन सभी बातों का अध्ययन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। उसके अलावा हम नागरिक और सरकार के विषय में अध्ययन करते हैं। सरकार राज्य का एक प्रमुख तत्व होती है। सरकार नागरिकों को मान्यता देती है और नागरिक सरकार की आज्ञा का पालन करते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत हम सरकार के व्यवहार का अंदर कर, अध्ययन करते हैं और नागरिकों और सरकार के बीच जो संबंध हैं हम उस उन बातों पर भी अध्ययन करते हैं। इसके बाद हमने जाना कि स्वतंत्रता क्या होती है। स्वतंत्रता मतलब फ्रीडम, लिबर्टी। लिबर्टी शब्द की उत्पत्ति लिबर शब्द से हुई है। इसका अगर बहुत ही सीधे सरल शब्दों में डेफिनेशन बोलें तो वो ये होता है, स्वतंत्रता का मतलब ये है कि हम आज़ाद हैं, हम फ्री हैं कुछ भी करने के लिए, कुछ भी बोलने के लिए। लेकिन स्वतंत्रता में एक लिमिटेशन भी है। हम, हमारी स्वतंत्रता वहीं तक है जहाँ तक हम किसी और की स्वतंत्रता में बाधक नहीं बन रहे। तो ये पहलू हमें याद रखना ज़रूरी होता है कि हम अपनी स्वतंत्रता का उपयोग वहाँ तक कर सकते हैं जहाँ तक हम किसी और की फ्रीडम में, किसी और की लिबर्टी में इंटरफेयर ना कर रहे हों। इसके बाद हमने न्याय मतलब जस्टिस और नागरिकों और राज्य के लिए इसकी क्या उपयोगिता है उसके बारे में जाना। हमने जाना कि जो न्याय है इसकी परिभाषा क्या है। इसकी भी परिभाषा अगर हम एक लाइन में कहें तो वो होती है कि सभी को उनके ज़रूरत के हिसाब से सारी सुविधाएँ और सारे अवसर मिले, that is called justice. उसके बाद हमने सामाजिक न्याय की अवधारणा के विषय में पढ़ा था, जिसमें योग्यता आवश्यक योग्यता, पहला योग्यता था और दूसरा आवश्यकता और समानता और अवसरों की समानता, मतलब समाज में या राज्य में रह रहे सभी नागरिकों को सभी समान अवसर मिले, उनमें किसी भी प्रकार का कोई भेद ना किया जाए। तो ये अवसरों की समानता के विषय में हमने जाना था और इसी से निकल के आया था हमारा संपूर्ण न्याय, जिससे के अंतर्गत हमने ये समझा था कि जो योग्यता है या आवश्यकता, ये जो संपूर्ण न्याय की विचारधारा है ये इन दोनों को ही नहीं मानती और साथ ही ये कहती है कि जो न्याय की अवधारणा है, जो न्याय का कॉन्सेप्ट है, ये परिवर्तनशील है, ये लगातार बदलता रहता है। तो इस प्रकार हमने इस लेसन में ये समझा था कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन क्षेत्र क्या है, राज्य की उसमें क्या भूमिका होती है, नागरिक और सरकार के बीच में क्या संबंध होते हैं, वो किस तरह से एक दूसरे के साथ व्यवहार करते हैं। उसके अलावा हमने स्वतंत्रता के विषय में पढ़ा, फ्रीडम मतलब लिबर्टी, न्याय और नागरिकों और इसके लिए इसकी क्या प्रासंगिकता है। उसके साथ हमने सामाजिक न्याय की अवधारणा के बारे में जाना, अवसरों की समानता के विषय में बात करी और संपूर्ण न्याय पर भी प्रकाश डाला। तो इस तरह हमने अपने फर्स्ट लेसन में पॉलिटिकल साइंस के अध्ययन क्षेत्र के बारे में जाना और उसके अर्थ को समझा। आशा है कि आपको अभी जो मैंने लेसन फर्स्ट में हमारे जो मेजर पॉइंट्स थे जो आपको बताए हैं, आपने उनको एक बार और नोट किया होगा और इसको आप एक बार और विस्तार से पढ़िएगा, क्योंकि अभी जो मैं आपको पॉइंट्स बता रही हूँ ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। इसको आप हमारी जो किताब है पॉलिटिकल साइंस की उसमें आराम से पूर्ण रूप से पढ़ सकते हैं। अब हम आएंगे हमारे दूसरे लेसन पे, जो है नेशन एंड स्टेट, मतलब राष्ट्र और राज्य। हमारा जो दूसरा लेसन था उसके अंतर्गत हमने ये देखा कि राष्ट्र किसे कहते हैं और राष्ट्रीयता क्या होती है। उसके बाद हमने इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है, जो अंतर है, उसके बारे में बात की थी।
उसके अलावा हमने ये जाना था कि जो राष्ट्रीयता है मतलब नेशनैलिटी है, ये किन तत्वों से मिलके बनी है और आखिर में हमने राज्य का अर्थ और राज्य के जो तत्व हैं उनके विषय में बात की थी। तो आइए विस्तार से हम इन पॉइंट्स पे एक बार प्रकाश डालेंगे कि हमने इस लेसन टू में जो हमारा फ़र्स्ट मॉड्यूल का है, इसमें किन किन बातों को जाना था। राष्ट्र मतलब नेशन। ऐसे लोगों का समूह है, ऐसे लोगों का समूह है जो एक जैसी संस्कृति, इतिहास, भाषा या जाति के होते हैं। मतलब एक जैसा उनका कल्चर होता है, एक जैसा उनका हिस्ट्री होता है और वो सेम लैंग्वेज बोलते हैं। और उसी देश में एक सरकार के नेतृत्व में साथ रहते हैं। और राष्ट्रीयता क्या होती है? राष्ट्रीयता मतलब जिसे हम इंग्लिश में नेशनैलिटी कहते हैं, तो जो नेशनैलिटी शब्द है इसकी जो उत्पत्ति है वो नेट्स शब्द से हुई है। नेशन और नेशनैलिटी इन दोनों ही शब्दों की जो उत्पत्ति है वो एक ही शब्द से हुई है। इसका मतलब होता है, जो नेट्स शब्द है इसका मतलब होता है जन्म लेना। तो इस तरह से हमने जाना जो राष्ट्र है वो ऐसे लोगों का समूह है जो एक जैसी संस्कृति, भाषा और इतिहास और एक जाति में रहते हैं और एक जगह एक सरकार में संगठित होते हैं। राष्ट्रीयता लैटिन भाषा के नेट शब्द से उत्पन्न हुआ है और इसका मतलब होता है जन्म लेना। अब आगे बढ़ते हुए हम ये जानेंगे कि जो राष्ट्र है और जो राष्ट्रीयता है इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें अंतर क्या है। तो जो राष्ट्र है वो लोगों का एक संगठित और व्यवस्थित समूह होता है। मतलब राष्ट्र के अंदर ग्रुप में लोग रहते हैं और वो उनके अंदर एक राष्ट्र होने की भावना होती है, क्योंकि वो सेम भाषा, सेम जाति, सेम इतिहास को शेयर करते हैं, जैसा कि हमने परिभाषा में अभी जाना। तो इस तरह से जो राष्ट्र है वो उन्हीं सभी लोगों का एक संगठित और व्यवस्थित समूह मतलब एक ग्रुप होता है। जबकि जो नेशनैलिटी है, जैसा कि मैंने आपको कहा, ये एक सांस्कृतिक शब्द एवं मनोवैज्ञानिक भाव है। राष्ट्रीयता क्या है? एक फीलिंग है, एक इमोशन है जो हम अपने अंदर महसूस कर सकते हैं। लोगों में एकता की भावना एवं समानता, मतलब जब हम नेशनैलिटी की फीलिंग को फील करते हैं तो हम में एक होने की भावना जागृत होती है। हम सब एक दूसरे से एक समान अपने आप को पाते हैं, तभी हमारे अंदर राष्ट्रीयता की भावना का विकास होता है। तो इस तरह से जो राष्ट्र है वो लोगों का संगठित समूह है, जबकि जो राष्ट्रीयता है वो एक फीलिंग है, एक इमोशन है और इनसे मिलके ही राष्ट्र और राष्ट्रीयता का निर्माण होता है। इसके आगे हम जानेंगे कि जो राष्ट्रीयता है, जैसा कि अभी हमने बात की, एक फीलिंग होती है, एक मोशन, इमोशन होता है जो हम महसूस करते हैं। इस राष्ट्रीयता की फीलिंग का, इमोशन का निर्माण कैसे होता है, इसके लिए कौन-कौन से तत्व महत्वपूर्ण हैं। तो ये वो कुछ तत्व हैं जिनके विषय में हमने बात की थी, जो राष्ट्रीयता के लिए, जिनसे मिल के एक राष्ट्रीयता की फीलिंग या इमोशन का निर्माण होता है। जिसमें सबसे पहले आता है भौगोलिक क्षेत्र, मतलब सेम रीजन सेम एरिया में रहने वाले लोगों में राष्ट्रीयता की भावना का निर्माण जल्दी होता है। समान भाषा बहुत कॉमन है। हम अगर हम किसी ज, एक जगह पे हैं और हम सहभाषी हैं, एक साथ भाषा, एक समान भाषा बोलने वाले लोग हैं, तो हमारे अंदर एक स्ट्रॉन्ग यूनिटी, यूनिटी की जो फीलिंग है, जो भावना है, उसका निर्माण होता है। इसके बाद आता है समान कुल, मतलब सेम रेस सेम ब्रीड। आज की जो परिस्थिति है ग्लोबलाइजेशन के ज़माने में, जब एक जगह से लोग दूसरी जगह जाके बस रहे हैं या अंतरजातीय अंतर्राष्ट्रीय विवाह हो रहे हैं, उस समय ऐसी अ, समान कुल का होना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये भी एक तत्व है राष्ट्रीयता की भावना को स्ट्रॉन्ग करने का या उसके निर्माण करने का। इसके बाद आता है समान धर्म, सेम रिलीजन। आप देखेंगे कि जो वर्ल्ड है उसके अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जो सेम रिलीजन को फॉलो करके बनी हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं, लेकिन जो धर्म है वो एक अकेला फैक्टर नहीं है। सिर्फ धर्म होने से नेशनैलिटी की फीलिंग हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, और इसके अभाव में भी आप ये बोलें कि आपके अंदर राष्ट्रीयता नहीं है, वो भी नहीं है। तो जो धर्म है वो खाली एक तत्व है।
और वैसे भी आजकल जो सारे राष्ट्र हैं, अधिकतर राष्ट्र धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र कहे जाते हैं, राज्य कहे जाते हैं, जहाँ पे सभी धर्मों का पालन होता है। तो हम कह सकते हैं कि ये एक छोटा सा फैक्टर है जो इस चीज़ को सपोर्ट करता है कि उनके अंदर नेशनैलिटी की फीलिंग डेवलप हो। उसके बाद आता है आर्थिक कारण, सेम प्रोफेशन, सेम काम करना, जो ये इकोनॉमिकल फैक्टर होता है, ये राष्ट्रीयता की भावना के निर्माण में एक प्रमुख भूमिका निभाता है। उसके अलावा समान राजनीतिक अभिलाषा, मतलब सेम पॉलिटिकल सिचुएशन को अचीव करने की जो एक फीलिंग होती है, उससे भी राष्ट्रीयता का निर्माण होता है। समान राजनीतिक व्यवस्था, मतलब एक जैसा पॉलिटिकल सिस्टम अगर कहीं पे है तो वहाँ पे राष्ट्रीयता की भावना का निर्माण हो सकता है। और एक समान अधीनता, जो लास्ट पॉइंट है, ये भारत इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। जब हम हमारे हम प्री इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, जब हम अधीन थे तो आज़ादी के लिए हम सभी भारतीयों के अंदर एक समान भावना थी कि हमें इस गुलामी से बाहर निकल के एक आज़ाद भारत का निर्माण करना है। तो ये जो सारे फैक्टर्स जिसकी हमने अभी बात करी है, इन सभी से मिलके राष्ट्रीयता का निर्माण होता है। लेकिन अगर इसमें से कोई एक फैक्टर मिसिंग है या नहीं है, तो हम ये नहीं कह सकते कि उसके अंदर राष्ट्रीयता की भावना नहीं है। ये सिर्फ कुछ ऐसे आइडेंटिफाइड फैक्टर हैं जिनके बेसिस पे कहा जाता है कि राष्ट्रीयता की फीलिंग का निर्माण होता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे राज्य की तरफ। अब हम ये देखेंगे कि जो राज्य है ये क्या है। राज्य का जो अस्तित्व है वो अच्छे जीवन के लिए है। ये एक ज़रूरी संस्था है, मतलब जो लोग समूह में रह रहे हैं उनको व्यवस्थित और सुदृढ़ तरीके से रहने के लिए कुछ नियमों की आवश्यकता होती है, कानून की आवश्यकता होती है, एक व्यवस्था की आवश्यकता होती है जो उनको राज्य प्रोवाइड करता है। राज्य के तत्व कौन-कौन से होते हैं, मतलब अगर हम कहें कि हम एक राज्य है तो उस वो किन चीज़ों से मिलकर बना है। सुनने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट सेशन में हम एक नए टॉपिक के साथ आपसे दोबारा मिलेंगे।